अक्सर ऐसा होता है कि आप कहीं जा रहे हो और अचानक बिल्ली रास्ता काट दे चाहे आप इसे अशुब मानते हो या नहीं पर एक बार को आपके कदम रुप जाते हैं जी हाँ दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं बिल्ली का रास्ता काटना शुब होता है या अशुब पर इस बारे में हम आपको बताएं उससे पहले हमारी आपसे प्रार्थना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखे दोस्तों यहाँ आम धार्णा है कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो अप्शकुन होता है इस धार्णा के कारण बहुत से लोग बिल्ली के रास्ता काटने पर कुछ देर ठहर जाते हैं और इंतजार करते हैं कि कोई आए जो उनसे पहले रास्ता पार करे इससे अप्श बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस तरह की मान्यताएं केवल भारक में ही नहीं है। बिल्ली आपका रास्ता काट लें तो इसका सबसे आसान उपाय यह है कि आप अपने इश्टदेव या हनुमान जी को प्रणाम करें और उसके बाद आगे बढ़ें। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आप आगे किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं। धन्यवाद